पूछना चाहते हैं एक सवाल है इसा निजात पाने के लिए बताएं हमें क्या करना चाहिए कानून में क्या लिखा गया है खुदा से महबबत करो और सचे दिल से करो रूफ से पूरी शिद्दत से पूरे दिल से हाँ और अपने हमसाईयों से भी तुमने सही जवाब दिया है जिन्दगी भर यही करना ठीक है तो आखिर मेरा हमसाईया है कौन एक बार एक आदमी यरुशलम से यरी हो जा रहा था रास्ते में रहजनों ने घेर लिया उसके कपड़े उतार लिये मार पीट भी की और फिर उसे जिन्दगी और मौत के दरमया तडपता छोड़ गये ये इतिफाक है कि उस रह से एक राहिब जा रहा था उसने देखा और मदद किये बगएर दूसरी सम्थ चला गया इसी तरह से एक लेवी भी उसी मकाम से गुजरा उसकी भी नजर उस सखमी इनसान पर बड़ी लेकिन उसने मदद नहीं की और वो भी उसे तनहा छोड़ कर अपनी रहा पर निकल गया इसके बाद उधर से एक सामारी मुसाफिर का गुजर हुआ जब उसने उसे देखा तो उसे जखमी पर रहम आ गया दिल पसीच गया उसने जखमों पर मरहम लगाया उन पर देल और शराब लगाई उसे उठाया और संभाल के एक सराय में लेकर गया वहाँ उसके तेमारदारी की और आराम पहुचाया अगले दिन जब वो जाने लगा तो उसने निगरानी पर तैनात शक्स को दो दिनार दिये और दिनार देते वक्त उसने उस आत्मी से कहा जितना खर्च हुआ है मैं जब भी यहाँ वापस लटूँगा तुम्हें सब अदा कर दूँगा तो फिर बताओ कि तुम्हें उन तीनों में से उसका हकिकी हमसाया कौन लगता है वही जिस शक्स ने उस पर रहम किया और उसकी मदद की जाओ और तुम भी वैसा ही करो जैसा उस शक्स ने किया और वह लन है जागता और प्पट्सी जाओ किया